Welcome back friend, आशा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। सो मेरा नाम है विवेक। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं encyclopedia of general science physics part two. तो पिछले लेक्चर सीरीज में हमने फर्स्ट वीडियो में ये देखा था कि फंडामेंटल यूनिट क्या होते हैं, फिर डिराइव यूनिट क्या होते हैं, क्वांटिटी क्या होती है एंड फिर एरर्स क्या होते हैं। इस पार्ट में हम देखने वाले हैं important formula for derive unit, practical unit of length, mass and time. सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। अगर आपको इस वीडियो की नोटिफिकेशन चाहिए तो आपको क्या करना है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो, जो लिंक है उस टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना है। So let us start.
So आज हम देखने वाले हैं important formula of derive unit. Okay, so first है हमारा formula area of the rectangle. Area of rectangle क्या होता है? ये होता है एल इंटू बी। ओके, तो हमारा रेक्टेंगल कैसा होता है? कुछ इस तरह रेक्टेंगल होता है। ये जो बड़ी साइड होती है वो होती है हमारा एल एंड जो छोटी साइड होती है दैट इज द बी। इन दोनों का जब मल्टी मल्टीप्लिकेशन करता हूँ so we get the area that is the L into B and इसका यूनिट क्या होता है? Metre into metre metre square. Area of square क्या होता है? क्योंकि स्क्वायर के हर एक साइड सेम होते हैं इसलिए मैंने दो साइड ले लिए, साइड इंटू साइड। ये आता है metre into metre metre square. Area of triangle, अब एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या आता है? ट्रायंगल हमें मालूम है कि कुछ इस तरह दिखता है। ये जो लाइन होती है बीच से जो लेंथ होती है that is the height and ये जो नीचे वाला साइड होता है that is the base. Okay, so area of triangle आता है half, half into base into height that is the metre into metre metre square. अब डेंसिटी मीन्स क्या होता है? Density mass per unit volume. Suppose अगर डेंसिटी को याद रखने का तरीका देखो, सपोज एक रूम में सौ लोग हैं, ओके, एक छोटा सा रूम है दस बाय दस का एंड उसमें सौ लोग हैं एंड उसी रूम में मैंने नब्बे लोग डाल दिए। तो पहले रूम में सौ लोग थे उसी वॉल्यूम में एंड दूसरे कंडीशन में उसी वॉल्यूम में नब्बे लोग थे। तो अब किसकी डेंसिटी ज्यादा है? फर्स्ट रूम वाले डेंसिटी ज्यादा है। मतलब एक पर्टिकुलर स्पेस में कितने मटेरियल या पार्टिकल है। तो सेम इसको कैसे डिराइव करते हैं या मतलब इसको क्या, कैसे कैलकुलेट करते हैं, इसका फार्मूला है density is equal to mass per unit volume. हमें मालूम है कि जो मास होता है उसका यूनिट होता है केजी एंड वॉल्यूम का यूनिट क्या होता है? Metre into metre into metre, so that is the metre cube. तो इसको लिखते हैं केजी पर मीटर क्यूब। एक्सेलरेशन क्या होता है? Acceleration is the change in velocity per unit time. इसका आंसर आता है मीटर पर सेकेंड इनवर्स। अब ये यूनिट कैसे निकला है देखो, एक्सेलरेशन क्या होता है? Change in velocity per unit time. Now हमें मालूम है कि वेलोसिटी का यूनिट होता है मीटर पर सेकेंड एंड टाइम का यूनिट क्या होता है? Second. So we get the metre per second square. अब ये यूनिट बन जाएगा metre per second square inverse.
ओके, तो ऐसा ही हमारा unit बनता है। प्रेशर क्या होता है? प्रेशर होता है force per unit area. Okay, per unit area में कितना फोर्स लग रहा है, तो इसका unit आता है, फोर्स का unit Newton, area का unit metre square, newton per metre square. और इसमें कभी, इसको कभी-कभी पास्कल्स बोलते हैं। ओके, प्रेशर को पास्कल में भी बताते हैं क्योंकि एक बहुत ही फेमस लॉ है पास्कल्स लॉ। ठीक है, वर्क और एनर्जी ये किसमें दिखाते हैं? ये mass into acceleration due to gravity into G होता है। सो हम लिख सकते हैं एम जी एच। सो यही फार्मूला पोटेंशियल एनर्जी के लिए भी लागू होता है। पोटेंशियल एनर्जी का भी फार्मूला यही है। सो इसका unit आता है जूल। तो हमने कितना एनर्जी या वर्क किया है तो हम किसमें बताते हैं? हम ये जूल में बताते हैं या न्यूटन मीटर में बताते हैं। पावर, जैसे हम घर में बल्ब्स लाते हैं तो वो 60 वैट वाले होते हैं, 100 वैट वाले होते हैं, तो ये हम क्या बता रहे हैं? उसकी एनर्जी नहीं बता रहे हैं, ये हम उसकी पावर बता रहे हैं। तो पावर कैसे कैलकुलेट करते हैं? Work upon time. Okay, so work का unit हमें मालूम है जूल होता है, एंड टाइम का unit क्या होता है? ऑब्वियसली सेकेंड होता है। सो जूल पर सेकेंड। तो मोस्ट फेमस इसका unit जो होता है जिसको बताते हैं ये वैट में बताते हैं, या 60 वैट, 100 वैट, 120 वैट, तो ये वैट में बताते हैं। वाट में क्या बताते हैं? फिर पावर बताते हैं। इंपल्स क्या होता है? Impulse is the product of force into time. Okay, so इसको बताते हैं फोर्स का unit Newton and time का unit second, so that is the newton second. Volume of cuboid, अभी मुझे इतना ये बताना है कि हमारा जो क्यूब होता है, क्यूब से बनता है, सॉरी स्क्वायर से बनता है क्यूब एंड क्यूब से बनता है क्यूबॉइड। क्या बनता है? स्क्वायर से बनता है क्यूब एंड क्यूब से बनता है क्यूबॉइड। ठीक है, सो सॉरी, स्क्वायर से बनता है क्यूब एंड हमारे रेक्टेंगल से बनता है क्यूबॉइड। ठीक है ना। सो अगर मैं यहाँ पे ड्रॉ करके दिखाऊं आपको, सपोज ये हमारा स्क्वायर है, okay, so that is the two dimensional. तो इसको अगर क्यूबॉइड बनाना है सो that is, ये हमारा क्यूबॉइड बन गया। ठीक है ना, ये हमारा क्यूबॉइड बन गया। लेकिन अगर मैं रेक्टेंगल ले लूंगा तो ये रेक्टेंगल, तो इसका अगर ये जो शेप बनेगा that is the cube बनेगा। एंड रेक्टेंगल से क्या बनता है? रेक्टेंगल से बनता है हमारा क्यूबॉइड। कैसे बनता है? कुछ इस तरह। ओके ओके, सो ये हमारा क्यूबॉइड बनता है। तो आपको इतना ध्यान रखना है। अब देखो वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड मतलब उसके जो क्यूबॉइड होते हैं उसके लेंथ ब्रेथ एंड अलग अलग होते हैं। So L B H metre into metre into metre, metre cube आता है। इसका वॉल्यूम क्या होता है? L B H. Force क्या होता है? मास इंटू एक्सेलरेशन। तो ये फार्मूला आपको कहाँ से डिराइव होगा? ये फार्मूला आपको न्यूटन्स, अ, सेकंड लॉ से ये डिराइव होगा फार्मूला। तो ये क्या होता है? Mass into acceleration. So mass का unit हमें मालूम है केजी, एक्सेलरेशन का unit हमने ऊपर ही डिराइव किया था metre per second inverse. Okay, so यहाँ पे लगा दो। मेनली जो फोर्स होता है ना वो न्यूटन में बताते हैं। ओके, सो फोर्स हमेशा न्यूटन में ही बताते हैं। ओके, सो इंपॉर्टेंट unit है न्यूटन।
लीनियर <coughs> मोमेंटम क्या होता है? ओके, किसी भी चीज, किसी भी दूसरी चीज को कितने ज्यादा जोर से इंपैक्ट कर रही है, that is the momentum. जितना ज्यादा उसका मास एंड जितनी ज्यादा उसकी वेलोसिटी, उतना ज्यादा उसका मोमेंटम, ठीक है ना। तो मास इंटू वेलोसिटी, इन दोनों का प्रोडक्ट ही मोमेंटम होता है, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है? It is the force divided by electric current and displacement. तो मैग्नेटिक फील्ड किसमें बताते हैं? ये टेस्ला में बताते हैं या वेबर पर मीटर स्क्वायर में बताते हैं। नेक्स्ट है वेलोसिटी क्या होता है? Velocity simply displacement per unit time, okay, and acceleration क्या होता है? Velocity per unit time. So हमने यहाँ पे देखी कि अलग-अलग क्वांटिटी के जो डिराइव क्वांटिटी है उसके यूनिट्स क्या होते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं कि practical unit of length, mass and time क्या होता है। देखो किताब में बहुत सारे यूनिट देखे हैं एंड इतने यूनिट आपको क्या करने हैं, पढ़ के याद रखने हैं। सभी एक्सप्लेन करना ये मतलब इसमें इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको ओनली पढ़ के वो याद रखने हैं। जो भी यहाँ से इंपॉर्टेंट है मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं, उसे आप याद कर लोगे तो, अ, सफिशिएंट है आपके लिए, लेकिन आपको अगर याद भी रखना है तो वो भी आप कर सकते हो। तो फर्स्ट है, फर्स्ट लाइट ईयर क्या होता है? लाइट ईयर सिंपली ये डिस्टेंस होता है, मतलब एक जो लाइट होता है एक ईयर में कितना डिस्टेंस ट्रेवल करता है, ठीक है ना। सो लाइट एक ईयर में कितना डिस्टेंस ट्रेवल करता है, that is the light year. क्योंकि जो हमारे ब्रह्मांड में जो भी, अ, प्लैनेट्स है एक दूसरे बहुत ज़्यादा दूर है, इसलिए ये यूनिट लाना पड़ा। तो लाइट ईयर की वैल्यू कितनी होती है? Nine point four six into ten raise to the power fifteen metre, या उसको ten raise to the power sixteen metre भी बोलते हैं। कभी-कभी डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है कि वैल्यू कितनी है। पार्सेक क्या है? ये लाइट ईयर से सब बड़ा यूनिट है, ठीक है ना। तो ये होता है three point two six light year. अगर हम इसकी वैल्यू निकालेंगे तो ये बन जाती है three point eight three into ten raise power sixteen metre, ठीक है। थर्ड होता है वन चंद्रशेखर लिमिट। अब ये चंद्रशेखर कौन थे? चंद्रशेखर एक इंडियन साइंटिस्ट थे। तो उन्होंने ये पता लगाया कि जो भी स्टार्स होते हैं यूनिवर्स में, जो भी स्टार्स होते हैं उनके डेथ कैसी होती है, मतलब लास्ट में जाके ये डिग्रेड कैसे होते हैं। तो उन्होंने ये पता लगाया कि ये होता है one point four into mass of the moon. इसकी सॉरी, ये मास ऑफ सन है, not a moon, okay, mass of the sun. तो उन्होंने ये पता लगाया है कि अगर सो मास ऑफ सन है तो अगर इसको कैलकुलेट करेंगे तो वैल्यू आ जाएगी two point eight into ten raise to power thirty K G. मतलब चंद्रशेखर का ये बोलना था कि अगर मास इससे ज़्यादा होगा, ओके, इससे ज़्यादा जिस स्टार का मास होगा वो डिग्रेड कैसे होगा, या मतलब उसकी डेथ कैसी होगी, एंड किस तरह अगर किसी प्लैनेट का मास इससे कम होगा तो उस, उस प्लैनेट की या उस स्टार की, सॉरी यहाँ पे स्टार की हम बात कर रहे हैं, उस स्टार की डेथ कैसे होगी। इससे ज़्यादा होगा तो अलग तरह से उसकी डेथ होगी, ओके, एंड इससे कम होगा तो उसकी डेथ अलग तरह से होगी। ये चंद्रशेखर लिमिट ने बताया है, ठीक है।
One leap year and general year क्या होते हैं? जनरल ईयर में 365 डेज होते हैं एंड लीप ईयर में सिंपली 366 डेज होते हैं। इसलिए फरवरी मंथ में हमें 29 डेज रहते हैं एंड नॉर्मल ईयर में 28 डेज रहते हैं। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है कि <clears throat> 4046 स्क्वायर मीटर यानी वन एकड़ होता है। सो वन कभी कभी ये पूछता है कि वन एकड़ मीन्स कितना स्क्वायर मीटर या कितना स्क्वायर मीटर मीन्स वन एकड़ होता है। सो आपको ये याद रखना है। I hope आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। इसके रिलेटेड कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you for watching my video.